नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और आज के वीडियो में हम निफ्टी के वीकली चार्ट से जो है अपना एनालिसिस स्टार्ट कर रहे हैं, जो हम बार बार अपने कई सारे वीडियो से करते आ रहे हैं, जहां पे ये वन और टू कंप्लीट हो चुका है। वेव थ्री और फोर, ये जो सभी डेटा है उन सभी डेटा को समझने की कोशिश करेंगे कि ये कैसे कैसे क्यों मैंने लगाए हैं। इनिशियली यहाँ पे हम थ्री फोर और यहाँ पे फिफ्थ मान रहे थे। ऐसा क्यों मान रहे थे? क्योंकि बैंक निफ्टी में जो है हमें टॉप करीब नज़र आ रहा था, राइट। तो उसके हिसाब से हमने निफ्टी में भी हमने काउंटिंग दिया था। अब यहाँ पे इलेक्शन रिजल्ट का जो लो बनाने के बाद जो ये शार्पनेस आया है, तो हो सकता है कि वेव थ्री के अंदर ये वन, ये टू, ये थ्री है और यहाँ से अगर हम इस यहाँ से जो थ्री है उसका रिट्रेसमेंट निकाले तो एग्जैक्टली जो लो बना है वो थर्टी एट परसेंट के बिल्कुल आसपास बना है और वहाँ से एक शार्प बाउंस दिया है, तो वो थ्री का कंटिन्यूएशन हो सकता है। और ये वन टू और ये जो थ्री है वो एक्सटेंडेड नहीं है, हंड्रेड परसेंट के ऊपर गया है, यानी कि वेव थ्री के लिए कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन वन सिक्सटी वन परसेंट नहीं गया है, एक्सटेंडेड नहीं है। तो यहाँ से जो वेव फाइव है वो एक्सटेंडेड होना चाहिए। सिक्सटी वन परसेंट ये मिनिमम टारगेट हो जाता है, जो कि आ रहा है twenty four thousand nine fifty seven, right. तो ये अचीव होना चाहिए। अगर यहाँ से जो वेव थ्री शुरू हुआ है वो अभी प्रोग्रेस में है, तो यहाँ पे वो वेव थ्री कंप्लीट हो सकता है। अब इनिशियली हमने ये रेंज निकाली थी, ये जो प्रोजेक्शन है हमने निकाले थे, ये मिनिमम प्रोजेक्शन था। अब इस रेंज का कोई काम नहीं है, क्योंकि ये रेंज जब हमने निकाली थी वो फिफ्थ के लिए निकाली थी। ये वन टू, ये थ्री, ये फोर और ये फिफ्थ की रेंज थी, राइट। लेकिन अभी के केस में क्या है, हम इसको ओवरऑल थ्री और फोर मान ही नहीं रहे हैं, तो ये रेंज का अभी कोई काम नहीं है, राइट। अब ध्यान से समझिए, ये जो बाउंस यहाँ से शुरू हुआ है चार तारीख से, राइट, वो यहाँ तक आना चाहिए तो ये वेव थ्री कंप्लीट हो सकता है। अब मान लीजिए कि ये बाउंस यहाँ तक, ये इम्पल्स आया ही नहीं और इससे पहले ख़त्म होके अगर रिट्रेस कर देता है तो भी हमें इस काउंट को फिर से चेंज करना होगा। वो क्या करना होगा, अभी के लिए वहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बोल देता हूँ कि अगर ये अचीव किए बिना ही रिट्रेस करता है तो ये वन टू और थ्री यहाँ पे भी नहीं, थ्री यहाँ पे कंप्लीट होगा और फिर उसका फोर आएगा और फिफ्थ जाएगा और ये वेव थ्री जो है वो वहाँ पे कंप्लीट होगा, यहाँ पे भी फिर नहीं होगा अगर ये अचीव नहीं करता है। ये तब की बात है। अभी के लिए तो हमें क्या लग रहा है कि ये जो फिफ्थ है वो यहाँ तक जाना चाहिए। तो अभी हमें चेक करना है कि क्या ये बाउंस यहाँ तक जा सके, इस तरीके का लग रहा है। इस इम्पल्सिव के अंदर हम चेक करेंगे काउंटिंग कि के क्या ये nine twenty four thousand nine fifty six जा सकता है, प्रोबेबिलिटी है।
तो इस बाउंस को अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखें, ये अवरली चार्ट पे वन और टू कंप्लीट लग रहा है, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है। अब यहाँ से जो वेव थ्री शुरू हुआ है उसका आप रिट्रेसमेंट निकालने की कोशिश करेंगे तो कहीं पे भी 23 परसेंट भी ये रिट्रेस नहीं हुआ है, राइट। फिर भी क्या है, यहाँ पे भी नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी हमने इसको थ्री और फोर कंसीडर करके फिफ्थ का प्रोजेक्शन निकाला, तो वो प्रोजेक्शन भी आज मिनिमम जो है वो अचीव हो चुका है 38 परसेंट। भले ही यहाँ पे 23 परसेंट रिट्रेस ना किया हो, फिर भी अगर हम इसको थ्री और फोर कंसिडर करें तो मिनिमम प्रोजेक्शन अचीव हो चुका है। ये फाइव की रेंज है जिसमें ये ऑलरेडी अब आ चुका है। अब मान लीजिए कि ये तो रिट्रेसमेंट दिया तो नहीं है, फिर भी हमने थ्री और फोर कंसिडर कर लिया। अब ये इम्पल्स मान लीजिए कि यहाँ पे इस रेंज में कंप्लीट होता है, तो ऐसा भी पॉसिबल है कि ये वेव थ्री जो है यहाँ पे नहीं, अभी भी प्रोग्रेस में है और इसके आसपास कंप्लीट होगा अभी। तो यहाँ से 23 टू 38 परसेंट की रेंज में अगर करेक्टिव बाउंस आता, सॉरी करेक्टिव डिक्लाइन आता है, तो हम थ्री और फोर को यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे। क्यों कर देंगे ऐसा? क्योंकि ये रिट्रेसमेंट 23 परसेंट भी नहीं आया है, तो डाउटफुल है कि ये वेव थ्री यहाँ पे ना कंप्लीट होके अभी भी प्रोग्रेस में हो, राइट। तो जब मान लीजिए कि ये ये पूरा जो बाउंस है उसका 38 परसेंट तक ये शार्प डिक्लाइन आ जाता है, तो मान सकते हैं कि ये वन टू थ्री फोर और फाइव कंप्लीट हो चुका है, राइट। तब तक नहीं मान सकते। और दूसरी बात, जैसा हमने देखा कि यहाँ से जो बाउंस शुरू हुआ है, जो थर्ड का फिफ्थ शुरू हुआ है, उसका प्रोजेक्शन हमने मिनिमम 38 परसेंट का क्या देखा, 24,956, तो वो तो अभी यहाँ से 600 पॉइंट दूर है, राइट, 600 पॉइंट से भी ज़्यादा। तो पॉसिबल है कि ये थ्री यहाँ पे नहीं, पहले अभी थ्री कंप्लीट होगा, उसके बाद फोर आएगा और उसके बाद फिफ्थ जो है वो ऊपर जाएगा और वो 24,956 जो है वो अचीव कर सकता है, राइट। तो इस केस में अगर हम देखें तो ये वेव थ्री जो है वो आसपास ही यहाँ पे शायद कंप्लीशन के पास ही हो, तो उसके लिए यहाँ से जो बाउंस है उस पर हम फोकस करेंगे, क्या ये इम्पल्स कंप्लीट होने के आसपास है, तो उस रेंज में से हमें यहाँ से यहाँ तक का 23 टू 38 परसेंट का रिट्रेसमेंट मिल सकता है और उस रिट्रेसमेंट से फिर से हमें एक बाउंस देखने को मिल सकता है। ये जो रिट्रेसमेंट हम लगाएंगे उसका 38 परसेंट जब ब्रेक होगा तभी हम निफ्टी को नेगेटिव मानेंगे, राइट, तब तक नहीं मान सकते। अभी के लिए ये पैटर्न जो है यहाँ से जो बाउंस है उसको देखेंगे कि ये कहाँ तक जा सकता है, तो उसके लिए फिर से ऐड को बंद कर देंगे और यहाँ पे देखेंगे तो ये वन और टू कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे भी लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि थ्री के अंदर वन, टू, थ्री, फोर और फाइव यहाँ पे कंप्लीट लग रहा था, लेकिन उसके बाद ये इरेगुलर करेक्शन भी हमने telegram चैनल पे आइडेंटिफाई किया। उसके बाद हम एक एंडिंग डायगोनल का प्लान भी कर रहे थे, लेकिन यहाँ से उसके बाद भी यहाँ से डिक्लाइन नहीं हुआ, वापस रिट्रेस ये, ये सॉरी ये बाउंस कर गया, मतलब इसका रिट्रेसमेंट ये शार्पली दे गया, राइट। तो अभी जो है यहाँ पे इंटरनल में ना जाते हुए अगर हम इसको थ्री और इसको एक इरेगुलर कॉम्प्लेक्स करेक्शन यहाँ पे फोर कंसीडर करें तो फिफ्थ का प्रोजेक्शन आ रहा है thirty eight to sixty one percent, twenty four three seventy one से ट्वेंटी फोर फाइव सिक्सटी फाइव, इस रेंज में ये वेव फाइव कंप्लीट हो सकता है, जो अभी मिनिमम तक भी नहीं आया है। तो अभी हम क्या करेंगे, और भी इमीडिएट मूव के लिए ये जो बाउंस है वेव फाइव जिसे हम बोल रहे हैं उसको भी स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखेंगे, फाइव मिनट में देख लेते हैं कि ये किस तरीके से, ये मिनिमम है ट्वेंटी फोर थ्री सेवेंटी वन, उसके ऊपर कहाँ तक जाने की प्रोबेबिलिटी ये रखता है, तो उसके लिए उसको स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखे तो यहाँ पे तो ये वन और टू के बाद एड को बंद कर देंगे और यहाँ से अगर हम देखेंगे तो ये थ्री का रिट्रेसमेंट निकाले तो ट्वेंटी थ्री और थर्टी एट परसेंट में से आज ये बाउंस किया है। अब मान लीजिए कि ये अभी भी करेक्टिव है और डिक्लाइन करता है तो इसके नीचे ही नेगेटिव मानेंगे, अदरवाइज यहाँ पे वापस सपोर्ट लेके फिफ्थ के लिए जा सकता है। अब मान लीजिए कि नीचे नहीं गया और यहीं से कंटिन्यू किया तो ये फिफ्थ की रेंज निकाली है thirty eight to sixty one percent. अब ओवरऑल ये जो फिफ्थ है उसका ही मिनिमम ये है ट्वेंटी फोर थ्री सेवेंटी वन, तो वो तो अचीव होना ही चाहिए। इसका मतलब इसके ऊपर इस रेंज में सिक्सटी वन परसेंट के आसपास ये मतलब ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड मान लीजिए, उसके आसपास जो है यहाँ से जो इम्पल्स शुरू हुआ है वो कंप्लीट हो सकता है, राइट। तो इसके आसपास ही ये इम्पल्स कंप्लीट लग रहा है। कौन सा वाला इम्पल्स, फिर से वापस जाएंगे पीछे की तरफ, तो ये फिफ्थ जो शुरू हुआ है वो ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड के आसपास कंप्लीट लग रहा है और ये कहाँ से शुरू हुआ है, यहाँ से शुरू हुआ है, राइट। तो ये इम्पल्स इसका ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड के आसपास लग रहा है, तो ये तो कंप्लीट हो जाएगा, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से जो बाउंस है उसका टारगेट हमारा ट्वेंटी फोर नाइन फिफ्टी सिक्स, वो तो अभी भी इससे साढ़े पाँच सौ पॉइंट दूर रह जाएगा। इसका मतलब कि प्रोबेबिलिटी है कि ये थ्री होगा, इसको हमें यहाँ पे शिफ्ट करना होगा ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड के आसपास। उसके बाद इसका रिट्रेसमेंट निकालेंगे twenty three to thirty eight percent, जो यहाँ तक आ सकता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड के थोड़ा नीचे, वो कैलकुलेट करेंगे हम, राइट। वहाँ पे फोर बनाने के बाद फिर ये जो है ट्वेंटी फोर नाइन फिफ्टी सिक्स वाला टारगेट जो है वो अचीव करने जा सकता है, राइट। तो इस तरीके का आप यहाँ पे आने वाले टाइम में ये निफ्टी जो है वो प्रोग्रेस कर सकता है, राइट। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो लाइक और शेयर कर दीजिए। कुछ दिनों से रेगुलर नहीं हूँ वीडियोस बनाने में, तो आप लाइक और शेयर करेंगे तो फिर से रेगुलर हो जाऊँगा, राइट। ये तो थोड़ा बोरिंग काम है, समझिए। इसके लिए मैंने ये सारे चार्ट्स जो है वो बना के शेयर, ये सेव किए। पहले ये वीकली का किया, फिर ये आवरली का किया, थर्टी मिनट का किया, और इसमें भी काउंटिंग देने में भी टाइम लगता है। ये थोड़ा सा बोरिंग काम है, हालांकि मेरा भी काम होता है, मेरी भी स्टडी हो जाती है नेक्स्ट डे के लिए, लेकिन फिर भी ये मैं अगर सेव करके रख लेता हूँ तो मुझे एक्सप्लेनेशन खुद को देने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, एडिट करता हूँ। हालांकि एडिटिंग बहुत नहीं होता है, जो भी मन में आता है मैं बोल देता हूँ, लेकिन फिर भी थोड़ा सा बोरिंग तो है फ्रेंड्स। तो थोड़ा लाइक कर दीजिए तो मोटिवेशन मिलेगा, रेगुलर वीडियोस आपको मिल सकते हैं। चलिए, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।